तो दोस्तों, अभी मैं आपसे इस वीडियो में Telecommunications Engineering Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि TelecommunicationsEngineering Course आखिर क्या होता है, इसमें किस प्रकार के सब्जेक्ट होते हैं, कोर्स का ड्यूरेशन क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यानी इस कोर्स को करने के लिए स्टूडेंट की आखिर क्या योग्यता होनी चाहिए, और अंत में मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे TelecommunicationsEngineering Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं कि आप 12th की क्लास को कंप्लीट करने के बाद आखिर कौन सा कोर्स करना चाहते हो। दोस्तों, अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और आपको ये जानना है कि आखिर 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेज होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि what is Telecommunications Engineering Course, यानी कि Telecommunications Engineering Course आखिर क्या होता है। तो जैसा कि आपको पता होगा कि एक कोर्स ऐसा भी होता है जिसे हम इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग कहते हैं, लेकिन इस कोर्स में दोस्तों आप TelecommunicationsEngineering के बारे में आप स्टडी करोगे। यह कोर्स डिग्री के लेवल पर आता है और इस कोर्स को जो स्टूडेंट्स होते हैं वो 12th की क्लास को पास करने के बाद ही कर सकते हैं। इस कोर्स में आप principles of network, infrastructure of telecom और कुछ मोबाइल कम्युनिकेशन के कंसेप्ट्स आप इस कोर्स में आप स्टडी करते हो। तो आज के टाइम में तो कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो इस फील्ड में काफ़ी अपना इंटरेस्ट दिखाते हैं। अभी आपसे मैं कोर्स का ड्यूरेशन आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यह कोर्स आखिर कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि TelecommunicationsEngineering का कोर्स 4 वर्ष का कोर्स होता है और इस कोर्स में आपको कुल 8 सेमेस्टर पूरे करवाए जाते हैं, जिसमें आपको एक साल में 2 सेमेस्टर्स को पूरा करवाया जाता है। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप TelecommunicationsEngineering का कोर्स पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। इस कोर्स के माध्यम से आप किसी भी इंडस्ट्री में आप जॉब पा सकते हो, लेकिन कुछ पॉपुलर जॉब्स के नाम कुछ इस प्रकार हैं। तो दोस्तों, आप चाहे तो आप जीएसएम इंजीनियर बन सकते हो, आप नेटवर्क प्लानिंग इंजीनियर भी बन सकते हो। इसके अलावा आप किसी भी टेलीकॉम के सेक्टर में अपना करियर बना सकते हो। अभी आपसे मैं सब्जेक्ट डिस्कस करने वाला हूं कि TelecommunicationsEngineering Course में आपको किस प्रकार के सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने के लिए मिल सकते हैं। तो इस कोर्स में आपको professional communication, engineering, mathematics, chemistry, solid state electronic circuits, project etcetera चीज़ें आपको पढ़ने के लिए मिल सकती हैं। इस कोर्स में आपको थ्योरी के साथ साथ प्रोजेक्ट भी आपको करवाए जाते हैं ताकि आपको एडवांस नॉलेज मिल सके। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और एडमिशन प्रोसेस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आप इस कोर्स में किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो TelecommunicationsEngineering Course में एडमिशन लेने के लिए सबसे पहले तो आपको 12th की क्लास को पास करना होगा। आपको 12th की क्लास साइंस के सब्जेक्टों के साथ पास करनी होगी, जिसमें आपको पीसीएम के जो सब्जेक्ट होते हैं वो कंपलसरी होने चाहिए।
अगर आपको किसी बेस्ट यूनिवर्सिटी या कॉलेज में एडमिशन लेना है तो इसके लिए दोस्तों आपको एंट्रेंस एग्जाम को क्लियर करना होगा। एंट्रेंस एग्जाम को क्लियर करने के बाद ही आपको रैंक के बेस पर आपको किसी बेस्ट यूनिवर्सिटी या कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना, फिर भी आप किसी प्राइवेट कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हो। तो दोस्तों, अभी मैंने आपसे इस वीडियो में Telecommunications Engineering course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपका जो डाउट होगा इस कोर्स के रिगार्डिंग वो क्लियर हो चुका होगा। लेकिन फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में काफ़ी कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो फिर अंत में दोस्तों, अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।